जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों 21 अक्टूबर एक ऐसा दिन जिस दिन कुछ राशि वाले जातकों की बंद किस्मत के दरवाजे भी खुल जाएँगे। यानी आपकी किस्मत चाहे कितना भी धोखा दे रही हो, यानी आपकी किस्मत चाहे आपको कितना भी पीछा ले जा रही हो, लेकिन 21 अक्टूबर ऐसा दिन है, ऐसे शुभ संयोग इस दिन बन रहे हैं कि आप अपनी किस्मत को आजमा कर देखेंगे तो आपकी किस्मत चमक उठेगी। ये ऐसा दिन है जो कि पुष्य नक्षत्र इस दिन बन रहा है। सोमवार को शाम को पुष्य नक्षत्र के दौरान और 22 अक्टूबर मंगलवार की शाम तक ये पुष्य नक्षत्र चलने वाला है और ये अवधि आपके किस्मत को चमकाने वाली होगी। बारह राशियों में से चार राशियाँ ऐसी हैं जब इनके ऊपर गुरु बृहस्पति, शनि, मंगल और शिव की कृपा बरसने वाली है। पुष्य नक्षत्र 27 नक्षत्रों में सबसे शुभ नक्षत्र माना जाता है और इस नक्षत्र में गुरु बृहस्पति भी पैदा हुए थे। इस नक्षत्र में जो जातक पैदा होते हैं उनसे अधिक बलशाली, उनसे अधिक बुद्धिमान और उनसे अधिक धनवान जीवन में कोई नहीं होता। इस नक्षत्र में जो कन्याएँ जन्म लेती हैं वो अपने कुल खानदान का यश चारों दिशाओं में फैलाती हैं। जिस भी व्यक्ति का इस नक्षत्र में जन्म होता है वो बेहद शालीन, सौभाग्यशाली, धर्म में रुचि रखने वाले, धन धान्य से परिपूर्ण, पुत्रों से युक्त, सौंदर्यशालिनी और पतिव्रता होते हैं, पत्नीव्रता होते हैं। ये जो नक्षत्र बन रहा है ये आप चार राशि वाले लोगों को इतनी खुशियाँ दे सकता है, आपके ऊपर धन की वर्षा करा सकता है। दोस्तों, जिन चार राशि वाले जातकों की हम बात कर रहे हैं वो चार राशियाँ हैं। इनमें सबसे पहली राशि है कर्क राशि, दूसरी राशि है सिंह राशि, तीसरी कन्या राशि है और चौथी कुंभ राशि है। ये जो चार राशि वाले जातक हैं इनके ऊपर इस समय शनि की कृपा होने वाली है, क्योंकि शनि इस नक्षत्र के स्वामी हैं और ये आपको सभी कार्यों में श्रेष्ठ सफलता दिलाने वाला समय होगा। आप जो भी कार्य करते हैं, जिस कार्य में आप हाथ डालेंगे उस वो आपके लिए फलदायी होगा। यानी आप जिस भी कार्य को करेंगे वो काम आपको सफलता देने वाला होगा। इस समय आपके लिए आय के एक से अधिक स्रोत खुलने वाले हैं, आपको ऐसे मौके मिलने वाले हैं जिनका यदि आप फायदा उठाते हैं तो आप खुद को काफ़ी ऊंचाई तक पहुंचा सकते हैं। आप अपने लिए लाभ की स्थितियां बना सकते हैं। परिवार में इस समय आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी। परिवार वाले आपकी अब आपके निर्णयों का सम्मान करेंगे। आप इस समय अपने परिवार का भी बखूबी ध्यान रखेंगे। ये समय ऐसा होगा कि आने वाला समय आपके लिए ये बेहद सरल बना देगा। इस दिन किए गए कार्य, इस दिन लिए गए निर्णय, इस दिन किया गया निवेश, इस दिन की गई खरीदारी, इस दिन किया गया दान सभी तरह से आपको परिपूर्ण बना देने वाला है। तो इन चार राशि वाले लोगों को हालाँकि ये सभी के ऊपर लागू होता है, लेकिन इनको सबसे अधिक लाभ मिलने वाला है। कुंभ राशि के स्वामी शनिदेव हैं, इसलिए कुंभ राशि के लिए ये बेहद लाभदायी रहने वाला है। कर्क राशि के जो स्वामी हैं वो चंद्रदेव हैं और ये चंद्र की स्थिति में ही पुष्य नक्षत्र बन रहा है, तो कर्क राशि वाले जातकों के लिए भी ये बेहद शुभ फल देने वाला रहने वाला है। तो दोस्तों, इस नक्षत्र में आप निवेश करना चाहते हैं तो ज़रूर करें, किसी कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। हर कार्य आपके लिए शुभ फल देने वाला साबित होगा। कोई भी निर्णय लेना है, सोच समझ कर निर्णय लें। आपका लिया गया निर्णय इस समय आपको आगे लेकर जा सकता है, आपको जीवन में सफलता दिलाने वाला हो सकता है। कोई व्यक्ति आपके पास ऐसा आ सकता है जो आपको कुछ योजनाएं बताएं, आप उन योजनाओं को भली भांति समझें, उन पर विचार विमर्श करें और उन पर आप यदि निर्णय, उन पर आप यदि काम करते हैं तो वो आपके लिए फल देने वाले साबित होंगे। इस समय आप सबसे अधिक बलवान होंगे, धार्मिक होंगे, कई तरह की कलाओं के ज्ञाता होंगे, आपकी दयालु प्रवृत्ति होगी, दूसरों की मदद करने वाले होंगे और सत्यवादी होंगे। सत्य आप बोलेंगे, इस बात का विशेष ध्यान आप चारों को रखना है कि इस समय आपको झूठ नहीं बोलना है, सत्य का साथ देना है और यही सत्य का साथ आपको आगे लेकर जा सकता है। तो इस समय आप पर माँ लक्ष्मी की कृपा जरूर होने वाली है और आने वाले समय में आपको इसका लाभ जरूर देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।